प्रेस कलब हमीरपूर की बैठक का योजन प्रेस रूम हमीरपूर में किया गया जिसकी अध्यक्षता अध्यक्ष दिनेश कमर ने की इस अफसर पर प्रेस कलब हमीरपूर के सदस्यों ने हिस्सा लिया बैटक में तीन महिनों के कारें का लेखा जोखा भी किया गया और प्रेस क्लब के सदस्यों के साथ अगामी रनिती त्यार की गई बैटक में प्रेस कलब में खाली हुए पदाओं को भरने के लिए प्रस्ताव पारित किया गया जिसमें सर्व सहमती से ब्रिस्ट उप्रधान अनिली शर्मा को बनाया गया जबकि अन्शाशन कमेटी के कन्वीनर के तौर पर बिक्रम धटवाली को नुक्त किया गया साथ ही सहव सची पद पर अश्वनी वालिया बिशाल राणा देशराज कौशल को नुक्त किया गया इसके साथ ही अमीत कटोज को कारेकानी सदस्य नुक्त किया गया है प्रेस क्लब हमीरपूर के महासची पंकज भारतिये ने बताये कि प्रेस क्लब हमीरपूर की महत्तपूर बैठक के विजन आज किया गया है और खाली हुए पदाउं को भरने के लिए बैठक में प्रस्ताब पारित कर नएक स्थियों की नुक्ति की गई है प्रेस क्लब हमीरपूर की आज अध्यक्ष श्री दिनेश कमर जी की अध्यक्षता में एक बैठक संपन हुई है जिसमें अपने इस तीन एक महिने के अंतराल के पस्चात ये बैठक कुई थी तो इस दुरान जो गतिविदियां रही हैं उनके उपर चर्चा की गई इसके अत कारणी में कुछ दाइत्तों जो थे वो रिक्त चल रहे थे लंबे समय से उनको भी भड़ने की आज प्रक्रिया जो है वो पून की गई है इस प्रक्रिया में सरप्रथम वरिष्ट उपाध्यक्षपत के दाइत्त पर मेरे दाइतरब बैठे हैं श्रदेश्री अनिल शर्मा हैं आपका मनुनेन हुआ है जोएंट सेकेर्टरी के तौर पर विशाल राना जी अशनी वालिया जी और देशराज कोशल जी को मनुनीत किया गया है इसके तरिक्त अमित कटोच जी को एक्जेक्यूटिव मेंबर के नाते जो है वो इंडक्ट किया गया है प्रेस क्लब हमीर प्रें कारे किया है उसके लिए सभी पत्रकारों का अभार भी प्रकट किया है इस अफसर पर बैठक में उपदक शुशील शर्मा, बिजे शामा, बिक्रम धटवालिया, प्रवीन कुमार, सैसचीव अर्विंदर सिंग, अश्वनी वालिया, बिशाल राना, देश राज महिंदर सिंग, डिप्यारों बिने शर्मा, मुकेश ठाकुर, मोनिका, सचिन भाटिया, प्रैसचिव जस्वीर कुमार, राज कुमार राजु, अश्वनी चौधरी, सुमित कुमार, धरमबीर सिंग भी मौजूद रहे